नमस्कार, स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल स्कूल चले में और जैसा कि आप देख रहे हैं, आज हम NCRT Civics Class 7 के 9 चेप्टर को पढ़ेंगे और इस चेप्टर पे आज का हमारा फर्स्ट वीडियो है, फर्स्ट पार्ट है, जिसका नाम है बाजार में एक कमीज, तो यह जो अध्याय है, हमें एक कमीज की कहानी बताएगी, और यह कहानी सबसे पहले आरम होती है कपास के उत्पाधन से, और कमीज के बिगने पर यह खतम हो जाती है, हम देखेंगे कि बाजार की स्रिंखला कपास उगाने वाले को सुपर बाजार में कमीज खरने वाले से कैस जोड़ देती है यह जो स्रिंखला है यह जो चेन है इसमें हर कड़ी के साथ खरितना और बेचना जुरा हुआ है और क्या इससे सबको बराबर लाब होता है या कुछ को दूसरे के पेच्छा अधिक लाब होता है या भी हम इसमें पता लगाएंगे कोशिस करेंगे जाने की तो सबसे पहले हम कुर्णूर के बारे में जानेंगे आप जानते हैं कुर्णूर जो है आंत्रपरदेश में है तो कुर्णूर में कपास उगाने वाली एक किसान और इस किसान का नाम है स्वपना जो की एक छोटी किसान है अपने छोटी से खेक में कपास उगाती है कपास क पोधे पर आए डोडे पक रहे हैं और उनमेर से कुछ चटक भी चुके हैं इसलिए जो स्वपना है वो रूई चुनने में व्यस्त है डोडे जिन में रूई भड़ी है एक साथ चटक कर नहीं खुलते हैं इसलिए रूई की फसल इकठा करने के लिए कई दिन का समय लग जाता है रूई एकतर हो जाने के बाद स्वपना उसे अपने पती के साथ कुर्णूल के जो कपास का बाजार है वहाँ पर ना ले जाकर एक अस्थानी व्यपारी के पास ले जाती है उसे बेचने के लिए तो फसल की वोनी शुरू करने के समय स्वपना ने व्यपारी से खेती करने के लिए बीज, खाद, किटना सक आधी को खरने के लिए बहुत उची ब्याज़ दर पर पचीस सो रुपे कर्ज पर लिये थे तो उस सेमें जो अस्थानी व्यपारी राता है उस्वपना को एक सर्थ मानने के लिए सहमत कर लिया था और उसने स्वपना से वादा करवा लिया था कि वो सारी, अपनी सारे रुई उसे ही बेचेगी वतल्ब उसी व्यपारी को बेचना होगा अब देखें यहाँ पर आप कपास के चित्र को देख सकते हैं इसमें कुछ स्विंखला बनी है उसे हम जान लेते हैं तो जो सबसे पहले है वो है कुर्णूल की जो कपास मंडी में वैपारी कपास बेचता है फिर जिनिंग मिले कपास खरिद लेती है और जो ये मील है वहाँ से कपास से बीज हटाती है और दबाकर कपास के गठर बनाती है और जो चोथा स्रिंखला है यह सूत कातने की मिले कपास के गठर खरिद लेती है और जो पाचवा है उसमें सूत कातने की मिले कपास से धागा बनाती है जो छट्ठा है उसमें सूट कातने की मिले वैपारियों को धागा बेच देती है तो इस तरह से काम आपका आगे बढ़ते जाता है अब हम स्वपना के पास पहुचते हैं तो कपासी खेती में बहुत अधिक निवेश करने की ज़रुरत परती है जैसे की उर्वरक, किटनासक, आदि तो इन पर किसानों को काफी खर्च भी करने पड़ते हैं प्राया यह जो कर सकते हैं कि जो छोटे किसान हैं इन खर्चों की पूरती करने के लिए पैसे उधार लेते हैं वैपारी के परिसर में उसके दो आदमी रूई के बोरे तोल रहे थे और पन्रह सो रुपे प्रती क्विंटर के हिसाब से रूई जो है वो छे जार रुपे की होती है वैपारी ने दिये हुए रिन और ब्याज के तीन हजार रुपे काट लिए योटि यह आपको याद अगवज ने पहले ही स्वपना को कुछ रुपे उधार दिये थे अब इन दोनों में बात होती है स्वपना और वैपारी में चलिए हम उसे पढ़ लेते हैं तो स्वपना करती है केवल तीन हजार रुपे वैपारी रुई बहुत सर्स्ती विक रही है बाजार में बहुत रुई आ गई है स्वपना इस रुई को उगाने में मैंने चार महिने तक जीत तोड मेहनत की है आप देखिए इस बार रुई कितनी बढ़िया और साफ है इस बार मुझे बहतर कीमत मिलने की उमीद थी वैपारी अम्मा मैं आपको अच्छी कीमत दे रहा हूँ दूसरे वैपारी इतनी भी नहीं देंगे आपको मेरा विश्वास ना हो तो कुर्णूल के बजार में जाकर पता लगा आओ स्वपना नाराज ना हो मैं भला आप पर कैसे संदे कर सकती हूँ मैंने तो केवल उमीद ही कि थी कि इस बार रुई की फशन में इतनी आमदनी हो जाएगी कि कुछ महिनों का गुजारत चल सके यद भी स्वपना जानती है कि कपास कम से कम अठारा सो रुपे प्रतिक उस पर निर्भर रहना पड़ता है ना केवल खेती के लिए बलकि अन्य भी बहुत सारी जो आवस्ता होती है जरूरते होती है जैसे कि बीमारी बच्चों के स्कूल के फीस इन सभी में तो फिर वर्स में ऐसा समय भी आता है जब पिसानों को कोई काम नहीं मिलता है और उनकी कोई आई भी नहीं होती है तो उस समय केवल रिन लेकर ही जिवित रहा जा सकता है और यह रिन कोन देता है तो यही वेपारी देते हैं कपास की पैदावार करके भी स्वपना की जो आय है उस आय से पर थोड़ी ही जाता है जादा नहीं है जहां पर वह मजदूरी करके कमा लेती है तो हमने करनूल को जाना अब हम इरोड को जानते हैं यह तमिलाडू का है और यहां का कपड़ा बाजार हमारा सेकेंड पॉइंट है तो तमिलाडू में सप्ताह में दो बार लगने वाला जो इरोड का कपड़ा बाजार है संसार के विसाल बाजारों में से एक है इस बाजार में कई प्रकार का कपड़ा बेचा जाता है आसपास के गाओं में बुनकरों के द्वारा बनाए गया कपड़ा भी इस बाजार म कप्ड़ा खुरिने आते हैं बाजार के दिनों में आपको शो स्वक भुनकर भी मिलें जो वैपारियों के और के अनुसार कप्ड़ा बना कर यहां लाते हैं कि और यह वैपारी देश वीदेश के वस्थों जूर्माताओं, और निर्यात्यों को उनके और के अनुसार कपड़ा उपलब्त कराते हैं यह सूत खरिदते हैं और बुन्गरों को निर्देश देते हैं कि किस प्रकार का कपड़ा तयार किया जाना है और यहां पर उदारन भी दिए गया हैं इस तरह से काम होता है तो हम उन्हें चलिए तो यहाँ पर देखिए आप तीन चित्र को देख रहे हैं पिक्चर है और जो सबसे पहला पिक्चर है आप देख सकते हैं यह बाजार में एक वैपारी का दुकान है और कई सालों से इन वैपारियों ने देश भर के वस्तर निर्माताओं से संपर्क स्थापित कर लिया है जि कप्रा बुनने वाले बुनकर आसपास से गाओं में राते हैं और बे इन वैपारियों से सूत ले आते हैं बुनाई करने के करगे रखने के लिए उन्होंने अपने घरों के पास ही विवस्ता कर रखी है और यह जो तरस्वीर है उसमें आप ऐसे एक घर में रखे हुए पा बुनकर अपने परिवार के साथ इन करगों पर कई घंटों तक काम करते हैं बुनाई की अधित्तर ऐसी इकायों में दो से लेकर आठ करगे होते हैं जिन पर सूत से कपड़ा बुनकर तयार किया जाता है और इसमें क्या तयार होते हैं तो तरह तरह की साड़िया तॉलिये शटिंग और तो की पुसाग की कपड़े और चादरे इन कर्भू पर बनाई जाती है अभी जो तीसरा चित्रा आप देख रहे हैं चार लोग बैठा बताया जा रहा है कि भुनकर त्यार किये हुए कपड़े को सहर में वैपारी के पास ले आते हैं इस तस्वीर में भुनकर स कपड़े का भुकतान उन्हें कर देता है तो यह हमारा तीसरे जो चित्र है उसके बारे में जानकारी है अब हम जानते हैं दादन वजस्था यह दादन वजस्था क्या है तो बुनकरों द्वारा घर पर कपड़ा त्यार करना यह हमारा नेक्स्ट पॉइंट है तो कपड़ उतलोक्त कराने कि जो आडल मिलते हैं, उसकी अधार पर वैपारी बुनकरों के बीच काम बाट देता है, बुनकर वैपारी से सूत लेते हैं और तयार कपड़ा देते हैं मतलब आप समझ सकते हैं कि जो वैपारी है वो कच्चा माल इन बुनकरों को देते हैं और बुनकर तयार माल बनाकर इन्हें वापस कर देते हैं और पैसे भी ले लेते हैं तो इस ववस्था से वुनकरों को असपरश्टता दो लाब होते हैं वुनकरों को सूध खरने के लिए अपना पैसा नहीं लगाना पड़ता है और साथ ही कप्रे को बेचने की ववस्था भी हो जाती है तो कि ये इन्हीं बुनकरों को प्रारम में ही पता चल जाता है कि उन्ह कच्छे माल को प्राप्त करने और तयार माल की विकरी के लिए बैपारियों पर इन्हीं निर्वर होने के चलते बैपारियों का बहुत ही परचस्व हो जाता है वे आडर देते हैं क्या कप्रा बनाया जाना है इसके लिए बहुत कम मूली वो देते हैं जो बैपारी है इन्ह बुनकरों को काफी कम पैसे देते हैं, बुनकरों के पास यह जानने का भी कोई साधन नहीं है, कि वे किसके लिए कपरा बना रहे हैं, और वे किस कीमत पर बेचा जाएगा। इकठा कीजिए और इस पर चर्चा कीजिए, तो आप समझ सकते हैं कि बहुत सारी वेवस्ता है, जो दालन वेवस्ता पर चलती है, और वीरी पापर मसाले पर भी यह वेवस्ता काम करती है। देखिए कपरा बजार में वेपारी यह कपरा पहनने के वस्ता बढ़ाने के कार खाने को बेचते हैं, और इस तरह से जो बजार का जुकाब है, वह वेपारियों के हीतों में ही अधिक होता है। बुनकर अपनी सारी जमा कुझी लगा कर उची ब्याज दर पर रिन लेते हैं, करगे खरिते हैं और यहाँ पर एक करगे का जो मूले है वो 20,000 रुपे दिये गया है। 20,000 रुपे में एक करगा आप खरी सकते हैं। इसलिए छोटे बुनकर को भी दो करगे लगभग 40,000 रुपे का निवेश करना पड़ता है। इन करगों पर अकेले काम नहीं किया जा सकता है। कपरा बनाने के लिए बुनकर और परिवार के दूसरे वेश सदस्यों को दिन में 12 घंटे तक काम करना पड़ता है। और इस पूरे कार के द्वारा वे महिने में लगभग 35,000 रुपे ही कमा पाते हैं। वेपारी और बुनकरों की बीच ये जो विवस्था है, दादन विवस्था का एक उदाहरन है जहां वेपारी कच्चा माल देते हैं और तयार माल राप्त कर लेते हैं। भारत की अनेक छेतरों में, कपरा, भुनाई के उध्योग में ये विवस्था प्रचलित है। हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है बुनकर सहकारी संस्था तो आज के लिए इतना ही और नेक्स्ट वीडियो में हम इसे ही आगे बढ़ाएंगे तब तक आप देखते रहे हमारा यूटूब चैनल स्कूल चले धन्यवाद